अधाब लिजे आज मैं आपको दो छोटी छोटी नजमें पेश करता हूं दरसर ये दो नजमें अपने स्वर्गवासी अहलया रानी के लिए लिखी थी लिजे आप भी सुनिए पहली नजम का अनुवान है प्यास हर एक मोड पर याद बनके खड़े हो हर एक मोड पर याद बनके खड़े हो हर एक मोड पर याद आते रहोगे हर एक रहा पर आँसूं की जुबा में मेरे गीत मुझको सुनाते रहोगे स्याह रात की काली सारी पहन कर मुझे सुभ तक तुम जगाते रहोगे कभी याद कभी चान जब तेरी बिंदिया बनेगा तुम उक्रे को अपने छुपाते रहोगे तेरी लाल चुन्डरी जो ओढ़ेंगी कलिया मेरे नैन बन से भी शबनम बहेगी तेरी लाल चुन्डी जो ओढ़ेंगी कलिया मेरे नैन बन से भी शबनम बहेगी धूरे सपन दीब की लौ को लेकर मेरी सांस तेरी डगर तक चलेगी राहिवन है तेरी प्यास जो अब है जोती की सूरत तेरी प्यास जो अब है जोती की सुरत मेरे सोच मंदिर में जलती रहेगी मेरी जिन्दगी का सफर जब तलक है तेरी रौशनी साथ चलती रहेगी लिए दुसी नदम सुनिये उसका अनवान है कंगन तेरे बोलों का निगाहों की खमोशी जंदगी का गीत हो जाए तो तेरी याद आती है मेरे सीने में पानी आग बनकर जो उतर जाए तो तेरी याद आती है मेरे खाबों में कोई अजनबी जुल्फों को लहराए तो तेरी याद आती है किसी चहरे में तेरा चांद चहरा जो नजर आए तो तेरी याद आती है कोई पाइल मेरे शेरों में घुल जाए तो तेरी याद आती है तिरा वादे पे आकर वक्त को मधोश कर जाना मेरी बेताबिय दिल पर नजर का वार कर जाना खमोशी ओर कर मेरे वदन में आग भर जाना मेरे इहसास का शोला अलाओ में बदल जाना जो सब कुछ था तिरा जो साथ अपने ले गया एक दिन वो दिन जिस दिन तुम्हरा जिस था उपहार शोलू का जिस दिन खामोश चानगं तेरे बोलो का निगाहों की खमोशी जिनदगी का गीत हो जाए तो तेरी याद आती है झाल झाल झाल